ओम। चलो इस वीडियो में हम बताते हैं ये Emotional intelligence या ये जो इमोशनल क्वेश्चन क्या होता है, ठीक है। डेनियल गोलमैन के, अ, को ध्यान में रख के हमने ये बताया। डेनियल गोलमैन जो रिसर्च की उसके बारे में हम कुछ मुख्य अंश आपको बताएंगे जिससे आपको समझ में आएगा कैसे आप अपने Emotional intelligence को डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जो Emotional intelligence में दो चीज़ें मुख्य हैं, पहला सेल्फ अवेयरनेस और दूसरा है सेल्फ रेगुलेशन, ठीक है। अब ये सेल्फ अवेयरनेस उन्होंने बोला कि क्या आप खुद को अच्छी तरह से जानते हैं, समझते हैं तथा दूसरे लोगों को समझने की क्या कोशिश आप करते हैं, हैं समाज में, तथा उसके बाद समझकर ही आप व्यवहार या रिएक्शन देते हैं या नहीं। तो समझ लीजिए अगर ये सब आपका है तो इसका मतलब आपका Emotional intelligence बहुत हाई है, अच्छा है। अच्छा, दूसरा क्या, सेल्फ रेगुलेशन आपने जान लिया, अब आपको कुछ कमी लग रही तो सेल्फ रेगुलेशन मतलब हम अपने इमोशन भावनाओं को खुद पर हावी नहीं होने देते हैं तथा हमेशा पॉजिटिव हो रखते होते हैं, रहते हैं। तो ये इमोशन कभी हमारी सहायता करते हैं तो कभी-कभी ये हमें जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटें भी पैदा करते हैं। अब ये Emotional intelligence में पांच फैक्टर्स हैं उन्होंने बताया। Number one self awareness, number two self motivation, number three self regulation, number four empathy और नंबर फाइव सोशल स्किल्स, ठीक है। ये सब अपनी किताब की शुरुआत। अच्छा, गोलमैन ने, डेनियल गोलमैन अपनी जब बुक शुरू की तो उन्होंने अरिस्टोल, अरस्तु, अरिस्टोल का एक कोट किया, कोट से शुरुआत की। उन्होंने बोला, अरिस्टोल का कोट है एक फेमस, उन्होंने बोला कि अरिस्टोल ने क्या बोला, any one can become angry, ठीक है, that is easy, but to be angry with the right person to the right degree and at the right time for the right purpose and the right way, that is not easy. ये किसने बोला? अरिस्टोल ने बोला, ठीक है। तो गोलमैन ने बोला, Goleman says in a very real, ठीक है, sense we have two minds, one that thinks and one that feels. तो एक रेशनल तार्किक माइंड हो गया, दूसरा इमोशनल भावनात्मक माइंड है, दो पार्ट हो गए। अच्छा, इसी पर सारा इनका रिसर्च है। अब चलिए पहले हम दो चीजें बता देते हैं। पहला सेल्फ अवेयरनेस, क्या आप अपने आप को ठीक से समझते हैं? क्या जानते हैं कि आपको ऑड सिचुएशन मतलब विपरीत परिस्थितियों में कैसे रिएक्ट करना है, हैं? आप जीवन में आने वाले विभिन्न परिस्थितियों में सही निर्णय ले पाएंगे। कई बार मूड स्विंग्स हो जाते हैं, हो जाते हैं कि नहीं हो जाते हैं? इसको पहचानिए। जब आप पहचान जाएंगे तो फिर क्या करना, सेल्फ रेगुलेशंस, उसमें क्या करता, क्या करना, क्या आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रख पाते हैं? आप जिस विषय या व्यक्ति पर क्रोध करते हैं उसको अपनी डायरी में लिखिए पहले उन्होंने, ठीक है, फिर उस क्रोध से बचने के लिए कोई सॉल्यूशन निकालिए। गोलमैन कहते हैं आप अपनी फीलिंग्स और इमोशंस को पहचान कर उनका नियंत्रण कर पाते हैं।
कैसे और सिचुएशन में आप अपने इमोशन का सही इस्तेमाल कर पाते हैं कि नहीं, ठीक है। अब तीसरा उन्होंने बोला सेल्फ मोटिवेशन। क्या आप रियली में सेल्फ मोटिवेटेड हैं? यह आवश्यक नहीं है कि कोई हमें जब डांट फटकार बुलाए तभी हम मोटिवेट हों, नहीं, हम सब समाज में मिलकर कार्य करते हैं तथा एक उद्देश्य की प्राप्ति के लिए कार्य करते हैं। कोई भी ऑफिस हो, कोई कारपोरेट हो, कोई भी कंपनी हो, सारे एक उद्देश्य की प्राप्ति के लिए कार्य करते हैं कि नहीं, टर्नओवर बढ़े, प्रॉफिट बढ़े, तो चाहे वो घर हो, ऑफिस हो, डिफेंस में हो, ठीक है। क्या आप अपने सहकर्मी, दूसरे लोगों की मुश्किलों को भी समझते हैं या नहीं, ठीक है। चौथा एम्पैथी। एम्पैथी बहुत जरूरी है। एम्पैथी का अर्थ होता है कि दूसरों की भावनाओं को समझना, ठीक है, दूसरों के इमोशंस को समझना। क्या आप सामने वाले की मजबूरी समझते हैं, हैं और उसको ध्यान में रखकर अगला कदम बढ़ाते हैं कि नहीं। अब पांचों आ गया सोशल स्किल्स। आप कैसे दूसरों से रिलेशनशिप बनाते हैं तथा उसको बेहतर ढंग से हैंडल करते हैं या नहीं कर पाते हैं, ठीक है। अब many high IQ scoring students have failed in their practical lives, I have seen that. So इन्हीं की, इन्हें जो आईक्यू लेवल है वो केवल सक्सेस में 20% हेल्प करता है। समझिए, जो आईक्यू लेवल है इंटेल, ठीक है, वो केवल 20% हेल्प करता है सक्सेस में, लेकिन 80% डेनियल गोलमैन बोलते हैं EQ, इमोशनल क्वोशेंट या Emotional intelligence पर निर्भर है आपकी सक्सेस। हर एक फील्ड में हाई EQ, हाई EQ से आप एक हेल्दियर और Successful लाइफ जी सकते हैं। उन्होंने बोला आप अपने आसपास के लोगों से भी कुछ सीख सकते हैं, जैसे उनमें से हैं, ठीक है, जो उनके पास है लेकिन आपके पास नहीं है, और हमेशा ऑप्टिमिस्टिक, आशावादी रहें। इन पांचों में से देखा जाए तो दो ही मुख्य हैं, पहला सेल्फ अवेयरनेस, दूसरा है सेल्फ रेगुलेशन। अब ये सेल्फ अवेयरनेस में कैसे होता है, जैसे हमने पहले बताया, खुद को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। This means that you are able to recognise and label your feelings. Example देखिए, मान लीजिए कोई आप, आप कोई काम, मतलब काम टाइम से या ठीक तरीके से अगर नहीं होता तो कहीं आप पैनिक तो नहीं हो जाते हो, या आपको गुस्सा तो नहीं आ जाता है, ठीक है, ये आपको स्वयं पता लगाना चाहिए, ठीक है। अगर पता लगा लिया, जान गए, तो क्या करना, now it is self regulation. जब आपको पता चल गया कि आप कैसे रिएक्ट कर रहे हैं और सिचुएशन में, तो उसको सेल्फ रेगुलेट करना है। वो कैसे कर सकते हो, आप पहले अपने इमोशंस को पहचानो। पहचाना आपने, फिर क्या किया कि आपने एक ऑड सिचुएशन में या विपरीत परिस्थितियों में कैसे रिएक्ट किया। अब आप अपने इस रिएक्शन को सुधारो। कैसे सुधारोगे? अभ्यास के द्वारा। अभ्यास है नहीं तो कौन थे, समझ, अवेयरनेस के द्वारा। क्या आपको उस आर्ट सिचुएशन में की रिएक्ट करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था? अगर करना था तो कैसे और कितनी डिग्री में, द डिग्री ऑफ रिएक्शन क्या होना चाहिए, इससे क्या होगा? अच्छा, <clears throat> अगर आप ये जान जाएंगे, रेगुलेट करेंगे, तो इससे इसका इफेक्ट होगा कि आपकी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी बढ़ जाएगी, बहुत अच्छी हो जाएगी। दूसरा, स्ट्रेस लेवल कम हो जाएगा। तीसरा, डिप्रेशन से मुक्ति मिलेगी। चौथा, परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी। पांचवा, लीडरशिप एबिलिटी इंक्रीज होगी। छठा, कंपनी में आपस में सहयोग से कंपनी का टर्नओवर बढ़ेगा, एम्प्लॉय जल्दी जल्दी कंपनी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। सातवां है सेल्फ वेलबींग के लिए भी अच्छा है, ये तो अच्छा है ही। एक चीज और उन्होंने बोली वेंटिंग, ठीक है, वेंटिंग। अच्छा, वेंटिंग क्या उन्होंने बोला कि वेंटिंग क्या है? आप मान लो दुखी हैं, अच्छा आपको बहुत बड़ा कोई कष्ट है, दुख है, और अपना दुख दूसरों को नॉर्मली लोग बताते हैं, बांटते हैं, तो आपका दुख कम हो जाता है। लेकिन अब गोलमैन ने बोला कि venting when you are angry, लेकिन जब आप गुस्सा होते हैं, बहुत क्रोध करते हैं, उसको दूसरे लोगों को बता, बताते हो तब तो अपने गुस्से के बारे में जब आप बताओगे, इससे आपका गुस्सा कम होने के बजाय अधिक हो जाता है। ये आपको समझना चाहिए। जब गुस्से को कंट्रोल करने के लिए क्या उपाय है, दुख को बताने से कम होता है, लेकिन गुस्से को सिचुएशन बताओगे तो गुस्सा बढ़ता रहता है, ठीक है, ये हम बताना चाहते हैं। तो वेंटिंग इसलिए बोलते हैं, venting when you are angry नहीं करना है। नाउ अब गुस्से को कंट्रोल करने के लिए नियंत्रण क्या उपाय है? अच्छा, आपको क्रोध आता है, जब आप कभी क्रोध आए, गुस्सा आ जाए आपको, तो गुस्से को कंट्रोल करने के लिए आप अपने आप को, उन्होंने बोला डिस्ट्रैक्ट करो, मतलब वहां से ध्यान हटाओ, भटकाओ। कैसे? आप क्या कर सकते हैं, जिम जा चले जाइए, चार पांच किलोमीटर वॉक या रनिंग कर लो, साइकिलिंग कर लो, अच्छा डांस आता डांस कर लो, कमान गाने सुन लो अपनी पसंद के। इससे आप अपने से डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे, क्रोध से, गुस्से से डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे, ध्यान भटक जाएगा। जब तो क्या होगा, what ever the ways, ठीक है, अब तो फिर गुस्सा कम हो जाएगा आपका, ठीक है, ये उन्होंने बताया। तो what are the ways to better, ठीक है, better or improve the your emotional quotient. कैसे? उन्होंने बोला है कि डीप ब्रीथ, लेकिन मैं डीप ब्रीथ की जगह गहरी सांस बताई, take take deep breath, emotional intelligence के मूव में, लेकिन हम बोलते हैं ध्यान करो, ध्यान करो, ध्यान से हर एक चीज संभव है। मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूं, आप अगर ध्यान करोगे तो ध्यान से हर एक चीज संभव है। दुनिया की कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो ध्यान से संभव ना हो, समझ में आया? दूसरा उन्होंने बताया डांस।
एरोबिक एक्सरसाइज कर सकते हो, ठीक है। फिर उन्होंने बताया कि जो सिचुएशन है उसको रिफ्रेम करो, जिसमें सिचुएशन और सिचुएशन जिसमें आपको गुस्सा आया, जिससे आप परेशान हो गए, उसको रिफ्रेम करो। Reframe the same situation, also help others in need. How to reframe the situation? जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति ने से आपकी लड़ाई हो गई, अब आप कहेंगे यार इस व्यक्ति का हम चेहरा नहीं देखना चाहते, ये व्यक्ति हमें बिल्कुल पसंद नहीं है, तो अब इसके रिफ्रेम कैसे करना है? इसका रिफ्रेम हो सकता है कैसे? वो व्यक्ति, ये व्यक्ति घर से लड़कर, अब, अब इसे रिफ्रेम करो, सोचो उसके बारे में कि हो सकता है ये व्यक्ति घर से लड़कर आया हो, हो सकता है इस व्यक्ति के साथ कोई दुर्घटना हो गई हो, वो व्यक्ति किसी डिप्रेशन में हो। इन सब कारणों से अगर आप उसको सोचेंगे तो वो एक, इन सब कारणों से वो ऐसा बिहेव कर सकता है जिससे आपको गुस्सा आ गई, ठीक है। अब इससे क्या होगा, जब ये सोचो आपका इमोशन इंटेलिजेंस वर्क करेगा यहां पर और आपका मन शांत हो जाएगा, आप बेटर फील करेंगे, ठीक है। अब उन्होंने बोला कि एम्पैथी, दूसरों की मदद करके भी आप Emotional intelligence को इंप्रूव कर सकते हैं। कैसे? Don't engage in anger inducing thoughts, okay. आपने जो एंगर इंड्यूसिंग, इंड्यूसिंग थॉट्स में एंगेज मत करो, ये आपकी इमोशन एनर्जी को खत्म कर देगा तथा आपके मूड को भी प्रोलॉन्ग करता है, ठीक है। फिर don't ruminate, don't ruminate when you are sad, distract yourself instead. मतलब उन्होंने बोला कोई ऐसी परिस्थिति जिसने आपको बहुत अधिक दुखी कर दिया था उसको याद मत करो, उसके बारे में मत सोचिए। Don't always think negative, ठीक है। अब साथ अगला, अगला पॉइंट क्या है? Don't always think negative. क्यों? अगर मान लो अच्छा बार आप केवल निगेटिव सोचोगे तो निगेटिव सोचने से एक चैन बनती है, एक निगेटिव थॉट्स की एक चैन, एक जंजीर बन जाती है। इससे हर एक विचार प्रभावित होता है, हर एक विचार आपका थोड़े सा, थोड़े दिनों में, थोड़े वर्षों में निगेटिव हो जाएगा, आपका पूरा, पूरा पर्सनालिटी निगेटिव हो जाएगी। तो निगेटिव सोच से अपने को डिस्ट्रैक्ट करना होगा। Distracting yourself in any day is better crying, ठीक है। तो आपको यह भी पता चलेगा कि कब बोलना है, ठीक है, ये पता चलना चाहिए कब चुप रहना है। गोलमैन ने अब एक अच्छा चलो एक प्रयोग किया था, टाइम का मैं फिर भी बता देते हैं। गोलमैन ने एक मार्शमैलो प्रयोग, प्रयोग के बारे में बताया है। मार्शमैलो एक्सपेरिमेंट के नाम से बहुत सारे लोग आप लोग जानते भी होंगे, नहीं जानते चलो बता देते हैं। उन्होंने एक उदाहरण दिया, मार्शमैलो, मार्शमैलो, मार्शमैलो एक समझ लीजिए अमेरिका में it is, it's a kind of sweet, बच्चों को देते हैं, बच्चे ज़्यादा खाते हैं। अ, यू, समझ लो कैडबरी चॉकलेट है, ठीक है। तो उस क्या कैसे उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, हार्वर्ड में, हार्वर्ड में एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने। इसमें एक क्लास के छोटे-छोटे बच्चों को बिठाया गया, ठीक है, और उनको टेबल पे प्लेट में एक एक मार्शमेलो, ठीक है, it is chocolate समझ लो, चॉकलेट उनको दे दी गई।
अच्छा, उन बच्चों की टेबल पे एक एक चॉकलेट चॉकलेट रख दी गई। फिर बच्चों से बोला गया, उस टीचर ने बोला कि भाई देखो हम अभी बाहर जा रहे हैं और 10-15 मिनट बाद आएंगे, जो बच्चा इस मार्शमेलो को, ठीक है, मैशमेलो को नहीं खाएगा उसको दो मैशमेलो मिलेंगी, ठीक है। अब क्या हुआ, वो टीचर बाहर चला गया, लेकिन उस क्लासरूम में कैमरे लगे हुए थे, बाहर निकल गए। अब जो बच्चे थे पाँच साल, छः साल, सात साल, आठ साल के, अकेले क्लासरूम में रह गए। अब कैमरे में उन सभी बच्चों की एक्टिविटीज देखिए यार, बड़ी अजीब बच्चे एक्टिविटीज कर रहे हैं, आप देखिए इसको। तो कुछ बच्चों, कुछ बच्चे उसको उठाने की कोशिश करते हैं, फिर पीछे हट जाते हैं। कुछ बच्चे एक दो मिनट तो रुके रहे, फिर उन्होंने खा लिया, उसको उठा के खा लिया। कुछ बच्चे कंट्रोल करके पाँच सात मिनट तक रुके रहे, लेकिन वो भी, उन्होंने भी पाँच सात मिनट बाद खा लिया कि अभी खाते हैं, दो छोड़ो, एक बहुत है, दो ही खा लेते हैं। लेकिन कुछ बच्चे दस पंद्रह मिनट तक इंतजार करते रहे, उन्होंने अपना मार्शमेलो नहीं खाया, टॉफी नहीं खाई। बट टीचर आया, उसने दो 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 जिन्होंने नहीं खाया, बहुत कम बच्चे बचे जिन्होंने नहीं खाया, उनको एक एक और दे दी, खुश हो गए। यहां पर इन बच्चों ने अपने टेम्पटेशन वाली इमोशन को क्या किया, कंट्रोल किया कि नहीं किया है अपनी जो लेकिन अब यहां पर एक्सपेरिमेंट खत्म नहीं हुआ, अब शुरू हुआ है एक्सपेरिमेंट। यही बच्चों की पूरा उन्होंने पूरी इसकी मैपिंग की और यही बच्चों को उन्होंने 18-20 साल बाद इन्हीं बच्चों के बारे में दोबारा पता लगाया कि इनमें कौन से बच्चे अपनी फील्ड में ज़्यादा Successful हैं। तो जिन बच्चों ने 10-15 मिनट तक नहीं खाया था टॉफी मैशमलो, वे बच्चे अधिक Successful थे हर एक उनकी तुलना में जिन्होंने जल्दी खा लिया था। इसको उन्होंने बोला इमोशन, इमोशनल सेल्फ कंट्रोल, या इसको बोलते हैं delaying, delaying the gratifications. Okay, अगर आप अपने इमोशंस को कंट्रोल कर लोगे, ग्रेटिफिकेशन, जो ग्रेटिफिकेशन उसको डिले कर दोगे तो सक्सेस मिलेगी, कंफर्म है। तो क्या हुआ, हाई आईक्यू लेवल से आपकी बीमारियां भी ठीक हो सकती हैं। लाइफ, लाइफ is a, अब देखिए वहां पर उन्होंने एक हॉरेस वैलपोल हैं, he is a English writer and historian, Horace Walpole, उन्होंने उनका एक कोट उन्होंने लिखा है उस बुक में, उन्होंने लिखा life is a comedy for those who think and tragedy for those who feel. <laughs> तो आप अपने फेल्योर को समझ सकते हैं तथा अपने में चेंज लाकर दोबारा सक्सेस प्राप्त कर सकते हैं। आप फेल हो कोई बात नहीं, आप देखिए उसको रेट्रोस्पेक्शन कीजिए, आप दोबारा सक्सेस मिलेगी। इन्होंने एक और चीज बताई, उन्होंने बोला you mirror other people's body language, ठीक है, mirroring of other people's body language. जब आप किसी व्यक्ति से मिलते हैं, अक्रॉस the table मिलते हैं, तो आप देखते हैं कि उनका बैठने का, खड़े होने का पोस्चर बहुत अच्छा है, उनकी बॉडी लैंग्वेज एकदम स्ट्रेट है, और उनका नॉन वर्बल कम्युनिकेशन बहुत अच्छा है, मतलब बिना बोले ही कम्युनिकेशन बहुत अच्छा है। तो उन्होंने बोला ऐसे लोगों की आप कॉपी करिए, करिए अपने जीवन में लाइए, अपनी बॉडी को ऐसे बनाइए, अपना इमोशन वैसे लाइए, आप उनको इमिटेट कर सकते हैं, ठीक है। इसी बारे में बेंजामिन फ्रैंकलिन ने क्या कहा है कि ठीक है आप गुस्सा कर रहे हैं, कोई तो रीजन होगा, लेकिन अंत में वो गुस्सा आपको स्ट्रेस ही देगा तथा आपकी Emotional intelligence को भी नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। अब बात और फिर उन्होंने बोला बी ऑप्टिमिस्टिक, हमेशा आशावादी रहें, कोई परिस्थिति चाहे जितनी भी दुखद हो, क्षणभंगुर रहती है हमेशा। Everything shall pass, this shall also pass, तो रहेगी, क्षणभंगुर हमेशा तो ही रहेगी। आप सीरियसली इस काम को करोगे, कोई भी काम, तो वो परिस्थिति बदल देगी जो, ठीक है। नवा क्या उन्होंने बोला कि जो नेक्स्ट उसमें बताया कि जो Emotional intelligence है वो क्या है, उसमें वाला व्यक्ति हमेशा सोचता है कि मैं इस इन सारी खराब परिस्थितियों को बदल सकता हूं। जिसका Emotional intelligence बहुत अधिक होगा वो, वो उसके दिमाग में ये हमेशा विचार रहता है कि मैं इस खराब परिस्थिति को बदल सकता हूं, जो गलतियां हुई हैं उनको सुधार कर दोबारा उठ खड़ा होता है वो बंदा, ठीक है। तो out of control emotions can make smart people stupid, okay. अगर आपके इमोशंस आप पर हावी हो जाएंगे तो आपका इंटेलिजेंस दब जाएगा, किसी के किसी भी काम की नहीं रहेगी आपकी इंटेलिजेंस। इसीलिए उन्होंने बोला कि out of control emotion can make smart people stupid, okay. आशा है मैंने बहुत से बहुत थोड़े समय में एक बहुत बड़ी चीज को अपने अनुभव से पढ़ के या समझ के बताने की कोशिश की है। आशा है इसको स्पेशली सभी every walk of the life, चाहे स्टूडेंट्स हो, चाहे प्रोफेशनल हो, चाहे कोई भी हो, इससे ज्ञान प्राप्त करेंगे। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। ओम शांति शांति शांति।